जब इस मूवी का ट्रेलर आया था तो मुझे इतना कुछ खास पसंद नहीं आया था फिर भी सोचा कि यार इस मूवी को देखा जाए क्योंकि रिव्यू करना है चैनल को जिंदा रखना है उसके ओपर वीडियो जालनी है कुछ चिलर मुझे कमाने आंज के हम इस वीडियो में चरजा करने वाले भूल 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 या थ्री मूवी के बारे में इसकी जो लायन। है वो तक्रिमान दाई घंटे के आसपास है दाई घंटे लायन। कौन रखता है यार मूवी की रूह बाबा जिसका नाम रूहान है जिसको प्ले के है कार्तिकारे ने तो रूहान जो वो लोगों को ठगने का काम कर रहा है भूत के नाम पर लोगों को बताता है यहां भूत है पिसाच है इसको भगाना है तो उसकी हेल्प करनी मतलब की रूह बाबा की हेल्प लेनी होगी तो इस करके जब वो काफी ज़्यादा famous हुआ पड़ा है रूप बाबा के नाम से लोगों को ठक भी रहा है, तो इसको एक हवेली में बुलाया जाता है कि आओ भाईया, यहां पर आके भूत भगाना है, असली का भूत है, भूत नी है, पिसाच है, एक है, दो है, कितनी भी है, आपको यहां पर आके इन भूत को भगाना है, तो मतलब उसको बुलाया जाता है, या जबरदस्ती ले जाय तब याब मुवी देखोगे, तब ही आपको पता चलेगा, वैसे इस मुवी का रिव्यू करने में काफी जादा लेट हो चुका हूँ, जब तक रिव्यू आयागा, शायद ये मुवी हट भी चुकी होगी, वैसे अच्छी बात है, बुरी बात है, इस वीडियो में आपको मै इस हवेली से दिखाया गए, उसके पास्ट में कोई कनेक्शन यहाँ पर दिखाने की कोशिश की गए, वो क्या आगे हैं, जब याप मुवी देखोगे, तब ही आपको पता चलेगा कि हाँ, इसकी स्टोरी क्या है, इसमें कितने भूत है, कौन सी भूतनी है, उनका क्या मकस है, क्या उनका पास्ट रहा है, अब वो वापस क्यू आएं, वगेरा वगेरा, इन तमाम स्वालों के जवाब तो आपको मुवी देखने पर ही मिलेंगे, तो यह होगे इसकी कहानी, अब बात करते हैं, इस मुवी में अच्छा क्या है, इस मुवी को देखने से पहले जो मै करना पड़ा, और एक दिन मुझे लगा है, अपने आपको ठीक करने में, फिर सोचा कि यार इस मुवी को देखा जाए, अब यह मैंने क्यूं बताए, क्यार देखो उस मुवी, यानि सिंगम अगें टटी मुवी के मुकाबले, बुल-बुलिया 3 जो मुवी है, वो ठीक है, अब दिखो कुछ न कुछ अच्छा बोलना है, तो जब अरुष्टी की चीज़े मुझे डूडनी पड़ रही है, इसके लावा मुवी में कॉमेडी सीन है, कुछ-कुछ कॉमेडी सीन है, वो आपको पसंद आएंगे, उन पे हसी आजाएगी, कुछ-कुछ सीन है, बाकी सी जो मिस्ट्री जो होती है, आपको वो चीज़ें बताई जाती है, तो वो थोड़ा बहुत आपको इंट्रेस्टिन लेगेगा, इसलिए भी लेगा, क्योंकि आप धाई गुंटे से वेट कर रहे हो, मतलब दो घंटे से जादा टाइम आपको लग जाते है, इस मुवी में उ पैसे कमाने के लिए ही आती है, लेकिन कुछ मुवी में फोकस किया जाता है, पैसे के लावा ओडियंस को, ओडियंस के ओपर की, हाँ, इनके एंटर्टेन्मेंट का ध्यान रखा जाए, एलिस इन्होंने रुपया दिया है, टिकट करिदने का, तो उनको उस रुपया का वस आ रही है, तो वहाँ पर राइटर साब को कितना मोका दिया होगा, कहानी को अच्छे से डेवलोप करने में, क्रेक्टर को डेवलोप करने में, नहीं, बिल्कुल भी नहीं, और इस मूवी को देखकर ऐसा फिल होगा, कि जो मेकर्स है, वो भूल-बुलईया वन जो आय थी, जनता हो क्या पता चलता है, अब जो इसमें कोमेडी सीन रखे गए है, जैसे मैंने का कुछ-कुछ सीन है, जहां पर आपको हांसी आएगी, बाकी जो सीन है, उनका क्या, दोखो, उन्होंने जो कॉमेडी सीन इसके अंदर रखे हैं, जो भी डायलोग आपको सुनने को मिलते इतने वाहियात, इतने घटिया डायलोग है, इतने घटिया सीन है, वो कॉमेडी वाले, और उनको देखकर हंसी नहीं आती, इरिटेशन होती है, इतने बखवास तरीके से वो चीजों के हमारे तमने रखा गया, हलांकि आप ट्रेलर देखेंगे, ट्रेलर में ही पता चल जाए एक लंबा टाइम है, लेकिन इस तरीके के डायलोग, इस तरीके के आपने कॉमेडी सीन रखे हैं, और ट्रेलर में आपको अरुन खुषवा भी दिखेंगे, जिनका एक यूटूब चैनल है, छोटे मिया करके, बहुत अच्छी वीडियो उनके आती है, वो काफी एक कॉमे करके रख दिया, फिर त्रिप्ती डिमरी, कोई भी इंपोर्टेंट से नहीं है मुवी के अंदर, बस हाँ एनिमल मुवी में जो उनको लिया गया था, जिस लिया गया था, बस इस मुवी में समझ लो हाँ, उसी परपस से त्रिप्ती डिमरी को लिया गया है, कोई मतलब उन कि talent का यहां पर पूरा तरीके से use ही नहीं किया गया, बस क्या कर रहे हैं, कुर्शी को चक दिया यहां पर, वो यार इतना बखवास मुझे लगता है, तो performance के मामले में भी यह movie मुझे बहुत जादा निराश करती है, और अगर बात करूँ तो देखो, कहानी में बिल्कुल भ में पता, इसमें दिखाया गया है, कौन भूत है, कौन भूत नहीं है, क्या परपस है, वो सब चीजे हमें देखने को मिलती है, इसके लाब performance भी ठीक ही है, या फिर average भी कैसे है, उससे भी नीचे कह सकते हो, तो मेरी तरस से तो देखो, इस movie को मैं देना चाहूँगा, 4 out of 10 और भी क्यों दे रहा हूँ, मुझे खुद समझ नहीं आ रहा, अगर आप लोगों ने movie देखे, तो प्लीज कमेंट करना कि आप लोगों का movie कैसी लेगी, अगर नहीं देखे, तो कुछ टाइम वेट कर लीजी, किसी oddity platform पर आई जाएगी, हालांकि जब तक review आएगा, तब तक कि टेलर से हट, मतलब कि थेटर से हट चुकी होगी, तो वस आज के लिए इतना है था इस वीडियो में, thanks for watching this वीडियो मिलते हैं, नेक्स वीडियो में, जाए हिंद,